नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सत्यम। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पीजी बॉटनी विभाग में तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार का हुआ आयोजन। विदेशी मेहमानों ने जलवायु परिवर्तन और कृषि के विकास पर की चर्चा। मिशन इंद्रधनुष कार्यक्रम के तहत पांच दिवसीय स्वास्थ्य शिविर का होगा आयोजन। बुधवार को केंद्रीय मंत्री करेंगे उद्घाटन। टीएमबीयू कॉपी बिक्री मामले की जांच के लिए तीन सदस्यीय कमेटी गठित। अपने ही बयान में खुद फंसे कुलपति। तीन दिवसीय विक्रमशिला महोत्सव को लेकर तैयारी हुई तेज, अधिकारियों ने किया स्थल निरीक्षण। और वेतन वृद्धि सहित कई मांगों को लेकर शिक्षकों का अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू। अब समाचार विस्तार से। तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के पीजी बॉटनी विभाग में मंगलवार से तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार का शुभारंभ हो गया। सेमिनार का शुभारंभ टीएमबीयू के प्रभारी कुलपति प्रोफेसर अवध किशोर राय, प्रति कुलपति प्रोफेसर राम यतन प्रसाद, पूर्व प्रभारी कुलपति सह बॉटनी विभाग के विभाग अध्यक्ष professor Leela Chandra Saha, convener H K Chaurasia, आयोजन सचिव डॉक्टर विवेक कुमार और विदेश से आए अतिथियों ने संयुक्त रूप से किया। तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार के पहले दिन professor H K Chaurasia, professor B N Chakraborty समेत कई विद्वानों ने जलवायु परिवर्तन, कृषि विकास और पौधा रोग निवारण पर अपने विचार रखे। वहीं प्रोफेसर एल सी साहा ने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, नाबार्ड और टीएमबीयू की ओर से संयुक्त रूप से किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार को कुलपति, प्रतिकुलपति सहित हंगरी के प्रोफेसर जी टर्केली, श्रीलंका के एस अभय सिंभे, कोलकाता के बी एन चक्रवर्ती समेत कई वैज्ञानिक और विदेशी अतिथियों ने संबोधित किया। मौके पर कुलपति प्रोफेसर अवध किशोर राय ने कहा कि जलवायु की दशाओं में बदलाव प्राकृतिक भी हो सकता है और मानव के क्रियाकलापों का परिणाम भी। जबकि प्रतिकुलपति प्रोफेसर रामयतन प्रसाद ने कहा कि बिना रोकटोक के खाद्य पदार्थों का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आवागमन होने से रोगों में काफ़ी वृद्धि हुई है। मौके पर Manish, doctor Archana Thakur, doctor Gurudev Poddar, doctor Abhayanand Sahay, doctor Kamal Prasad समेत कई शिक्षक और शोधार्थी मौजूद थे।
ये अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार हुआ, ये आपको उद्घाटन सत्र था। इसमें हमारे जो चीफ गेस्ट थे, मुख्य अतिथि प्रोफेसर बी एन चक्रवर्ती साहब, जो कि काफ़ी बड़े वैज्ञानिक में हैं, जाने जाते हैं, उनको कई अवार्ड मिला हुआ है विज्ञान के क्षेत्र से, और वो थे। और हमारे पास सबसे बड़ी अच्छी बात ये थी कि हमारे साथ दो ऐसे भी थे व्यक्ति जो एक हंगरी से आए थे और श्रीलंका से आए थे। तो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जब ऑर्गेनाइज किया जा रहा है तो स्वाभाविक है कि we are expecting the person from the other country too. कुछ और लोग आने वाले थे, नेपाल से भी लोग आए हैं, लेकिन दूसरे कंट्री से कुछ और आने वाले थे, वीसा के प्रॉब्लम के चलते वो नहीं आ पाए।
लोक संपर्क एवं संचार ब्यूरो और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार के संयुक्त तत्वाधान में पाँच दिवसीय स्वास्थ्य जागरूकता अभियान का शुभारंभ मंगलवार को हो गया। bhagalpur के सैंडिस कंपाउंड में सघन मिशन इंद्रधनुष विषय पर उनतीस FEBRUARY तक कई तरह के कार्यक्रम होंगे। मिशन इंद्रधनुष के जरिए मुख्य रूप से फोटो प्रदर्शनी, सांस्कृतिक कार्यक्रम, संगोष्ठी, प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता और निःशुल्क स्वास्थ्य शिविर पर फोकस किया जाएगा। वहीं पाँच दिवसीय कार्यक्रम को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया गया, जिसमें लोक संपर्क एवं संचार ब्यूरो पटना के अपर महानिदेशक शैलेश कुमार मालवीय, पी आई बी पटना के निर्देशक दिनेश कुमार, दूरदर्शन केंद्र की उप निर्देशक श्वेता सिंह और डॉक्टर एन एन झा ने बिहार में चलाए जा रहे अभियान की जानकारी दी। मौके पर पी आर ओ अभिषेक कुमार समेत कई लोग मौजूद थे। तिलकामांझी bhagalpur विश्वविद्यालय में कॉपी बिक्री मामले को लेकर प्रभारी कुलपति प्रोफेसर अवध किशोर राय ने जांच का आदेश दे दिया। कॉपी कवर कैसे बिकी इसकी पड़ताल करने के लिए सोमवार की शाम विश्वविद्यालय प्रशासन ने तीन सदस्यीय जांच कमेटी का गठन किया, जिसमें सिंडिकेट सदस्य शैलेश्वर प्रसाद, मारवाड़ी कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर गुरुदेव पोद्दार एवं विश्वविद्यालय के वित्त परामर्शी शामिल हैं। दरअसल टी एम बी यू के सीनेट सदस्य डॉक्टर मृत्युंजय सिंह गंगा ने सीनेट की वार्षिक बैठक में कॉपी बिक्री का मामला उठाया था, जिस पर कुलपति ने कहा था कि कॉपी कैसे बिकी इसकी जानकारी उनके पास नहीं है, जबकि प्रतिकुलपति ने कहा कि कॉपी बिक्री में कुलपति का अप्रूवल लिया गया है। वहीं सोमवार को प्रेस वार्ता के दौरान कुलपति प्रोफेसर ए के राय ने कॉपी बिक्री मामले पर दो तरह की बात कही। एक बार कुलपति ने कहा कि कॉपी नौ से दस लाख रुपए में बेची गई है,
इसमें टोटल अमाउंट कितना है? ये वो लोग तो सीनेटर्स लोग पच्चीस लाख का कॉपी सेल हुआ है।
नहीं, हम पूछे पूछवाए नौ या दस लाख, नौ या दस लाख, नौ या दस लाख।
तो दूसरी तरफ कुलपति ने कहा कि कितने मूल्यों में कॉपी बिकी इसकी जानकारी उनके पास नहीं है।
सर, आपके लिहाज से कितने लाख रुपए की कॉपियाँ होगी?
हम क्या जाने भाई, आप हमसे पूछ रहे हैं वहाँ खड़ा होके तोला है कॉपी को क्या? हम क्या जाने भाई, आप हमसे पूछ रहे हैं वहाँ खड़ा होके तोला है कॉपी को क्या? हम क्या जाने भाई, आप हमसे पूछ रहे हैं वहाँ खड़ा होके तोला है कॉपी को क्या?
kahalgaon में उनतीस FEBRUARY से आयोजित होने वाली तीन दिवसीय विक्रमशिला महोत्सव की तैयारी तेज हो गई है। महोत्सव को लेकर सारी तैयारियां युद्ध स्तर पर की जा रही है। साथ ही मंच और भव्य पंडाल का निर्माण कार्य भी तेजी से चल रहा है। वहीं महोत्सव स्थल का निरीक्षण करने आए वीडियो ने बताया कि महोत्सव के पहले दिन बॉलीवुड के जाने माने गायक विनोद राठौर का कार्यक्रम होगा, तो दूसरे दिन इंडियन आइडल फेम गायिका पूजा चटर्जी अपनी सुरीली आवाज से सबको झूमने पर मजबूर कर देगी। साथ ही वीडियो ने बताया कि महोत्सव में स्थानीय कलाकार भी अपनी कला का प्रदर्शन करेंगे और महोत्सव में बुद्धिस्ट थीम पर आधारित सांस्कृतिक कार्यक्रमों की भी प्रस्तुति होगी।
विक्रमशिला महोत्सव है, राजकीय स्तर की महोत्सव kahalgaon में मनाया जाता है।
और विश्व प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय का अवशेष यहाँ है। ए एस I के द्वारा खुदाई स्थल भी है और काम भी संचालित चल रहा है।
चलो हम मोबाइल छोड़ दिए वहीं की हो।
विक्रमशिला विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय भी बनने वाला है और जमीन भी एक्वायर्ड किया जा रहा है उनका।
सरकार की शिक्षा विरोधी नीतियों के खिलाफ राज्य भर में शिक्षक मंगलवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए। शिक्षकों के हड़ताल पर जाने से विद्यालय में ताला लटका रहा। मंगलवार को बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ पटना के निर्देश पर bhagalpur जिला समाहरणालय परिसर में शिक्षक धरना पर बैठ गए और अपनी मांगों के समर्थन में जमकर नारेबाजी करने लगे। अध्यक्ष अखिलेश कुमार एवं सचिव सत्यजीत कुमार ने कहा कि सरकार माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक शिक्षा को पंचायती राज व्यवस्था से अविलंब हटाकर शिक्षकों की मांगों को पूरा करे, नहीं तो आगे जोरदार आंदोलन किया जाएगा। वहीं बिहार राज्य शिक्षक संघर्ष समिति के बैनर तले नाथनगर प्रखंड संसाधन केंद्र में शिक्षकों का धरना नौवें दिन भी जारी रहा। इस दौरान धरना पर बैठे शिक्षकों ने अपनी मांगों को लेकर आवाज बुलंद किया और सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। धरना पर बैठे शिक्षकों के समर्थन में जीप सदस्य डॉक्टर अशोक कुमार आलोक एवं प्रमुख प्रतिनिधि पप्पू यादव ने शिक्षकों की मांगों को जायज बताया, साथ ही शिक्षकों की लड़ाई में साथ देने की बात कही। मौके पर विवेका कुमार, अनिल सिंह, उदयकांत झा, रीना, उषा, रश्मि सहित काफी संख्या में शिक्षक मौजूद थे।
जी बिल्कुल, इस शिक्षकों के वेतनमान संबंधी धरना प्रदर्शन में मेरा समर्थन पूर्णतः जायज़ है। और वैसे तो मैंने नाजायज़ काम आज तक कभी किया नहीं, लेकिन आपके प्रश्न ही थे कितना जायज़ है। ये शिक्षक आप देख रहे हैं, ये शिक्षक ये शिक्षक नहीं है, समाज के निर्माण के सबसे बड़ा द्योतक हैं।
वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
जी हां, अब आपके शहर bhagalpur में विश्व स्तरीय पढ़ाई की सुविधा पहली बार। G D Goenka public school, C B S E curriculum, nursery से सेवेंथ तक की पढ़ाई, centralised air condition campus, A C bus with G P S and C C T V. चाहे आवासीय हो या डे स्कॉलर, बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए पढ़ाई के साथ साथ योग, खेल, कला और ई लाइब्रेरी भी। हमारा पता है G D Goenka public school, Jichho Bisanpur, Bhagalpur. Contact number seven six seven two eight zero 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 one zero. Admission is going on.
ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। लंबित वेतन भुगतान की मांग को लेकर मंगलवार को बिहार चिकित्सा जन स्वास्थ्य कर्मचारी संघ के अंतर्गत संचालित महिला उपसमिति के बैनर तले स्वास्थ्य कर्मियों ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया। सदर अस्पताल परिसर से निकाली गई रैली घंटाघर बड़ी पोस्ट ऑफिस होते हुए समाहरणालय पहुंची, जहां अपनी मांगों से संबंधित ज्ञापन जिलाधिकारी को सौंपा। प्रदर्शन कर रही स्वास्थ्य कर्मचारियों ने कहा कि वेतन का भुगतान नहीं होने से उनकी आर्थिक स्थिति बेहद खराब हो गई है। आवंटन के अभाव में विगत कई माह से वेतन नहीं मिला है। प्रदर्शनकारियों ने प्राण नंबर, सेवा संपुष्टि एवं बकाया वेतन का भुगतान अविलंब करने की बात कही। साथ ही कहा कि अगर हमारी मांगों को जल्द पूरा नहीं किया जाता तो आठ मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन से कार्य बहिष्कार किया जाएगा। bhagalpur के सैंडिस कंपाउंड में तेईस FEBRUARY को आयोजित अंगिका मानव श्रृंखला के सफल आयोजन को लेकर मंगलवार को कचहरी परिसर में बैठक आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता अधिवक्ता सी के घोष ने की। बैठक को संबोधित करते हुए अंगिका महासभा के संयोजक गौतम सुमन ने कहा कि अंग प्रदेश की अस्मिता और अस्तित्व के लिए अंगिका प्रेमियों ने अंगिका भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल कराने के लिए अंगिका मानव श्रृंखला बनाकर इतिहास रच दिया। गौतम सुमन ने कहा कि आयोजन को ऐतिहासिक बनाने में लखनलाल पाठक, पप्पू सिंह, शंभू दयाल खेतान, संजय सिन्हा, अजित सिंह, ओम भास्कर, मृत्युंजय सिन्हा, कुमकुम देवी एवं पुतुल पांडे की अहम भूमिका रही। इस दौरान कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे सी के घोष ने मानव श्रृंखला में शामिल सभी अंगिका प्रेमियों का आभार व्यक्त किया।
ई बैठक छै आइ डॉक्टर सी के घोष जे हमरो वरिष्ठ अधिवक्ता छै, उनको अध्यक्षता में आइ बैठक ई लेली करलो जा रहलो छै कि अंगिका मानव श्रृंखला विगत तेईस FEBRUARY के जे मन, यहाँ बनलै वो ऐतिहासिक और अविस्मरणीय रूप में है लेली शामिल होल बन, बना पारलै कि अपार जनसमूह के जे हमरा समर्थन मिललै। bhagalpur में जते संगठन छै, जते पार्टी और दल छै, उन्हीं जे समर्थन देलकै हमरा और उन्हीं एक जनसैलाब के रूप में जे मानव श्रृंखला में शामिल होले, तो हमरा सनी लगलै कि हम सनी उनका आभार प्रकट करिए और वो एक अनुरोध करिए यदि अंगिका भाषा के सवाल पर उन्हीं जगलो छै।
N P R, N R C, C A A एवं आम जनता पर बढ़ते हमले के विरोध में मंगलवार को जिला समाहरणालय के समीप भारत की कम्युनिस्ट पार्टी जिला कमेटी की ओर से एक दिवसीय धरना दिया गया। धरना को संबोधित करते हुए वक्ताओं ने कहा कि केंद्र सरकार आम जनता के साथ तानाशाही रवैया अपनाकर एन पी आर, एन आर सी और सी ए ए को लागू करने के लिए फांसीवाद का रास्ता अपना रही है। वक्ताओं ने कहा कि नए कानून के विरोध में देश के छात्र, नौजवान, मजदूर, किसान और महिलाएं सड़क पर उतरकर अपनी आवाज़ बुलंद कर रही हैं।
लेकिन केंद्र सरकार को इससे कोई मतलब नहीं है। वक्ताओं ने कहा कि भाजपा नेता कपिल मिश्रा भड़काऊ बयान देकर माहौल बिगाड़ने का काम कर रहे हैं। धरना की अध्यक्षता जिला मंत्री दशरथ प्रसाद ने किया। मौके पर उपेंद्र यादव, सुभाष तांती सहित काफी संख्या में पार्टी के कार्यकर्ता मौजूद थे। bhagalpur नरगा कोठी स्थित पूरनमल सावित्री देवी बाजोरिया सरस्वती शिशु मंदिर के भैया बहनों को मंगलवार को सबौर स्थित कृषि विश्वविद्यालय में आयोजित किसान मेला का शैक्षणिक भ्रमण विद्यालय प्रबंधन द्वारा कराया गया। प्रधानाचार्य रंजीत कुमार आचार्य ने कहा कि किसान मेले में बच्चों को मौसम के अनुकूल पौधे के विकास और कृषि की नवीन तकनीकों को समझने का अवसर मिला, जिससे बच्चों में पर्यावरण संरक्षण एवं पौधों के प्रति दायित्व का बोध हो। इस मौके पर शशि भूषण मिश्र, मनोज तिवारी, अभिजीत आचार्य, पंकज कुमार, अंशु रानी समेत काफी संख्या में भैया बहन मौजूद थे। बिहार पुलिस सुरक्षा सप्ताह के तहत मंगलवार को jagdishpur पुलिस ने ट्रैफिक नियम पालन को लेकर जागरूकता अभियान चलाया। विधि व्यवस्था डी एस पी निसार अहमद शाह के नेतृत्व में स्कूली छात्रों ने ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने वाले बाइक चालकों को गुलाब का फूल देकर ट्रैफिक नियम का पालन करने का अनुरोध किया। साथ ही घर से निकलते वक्त हेलमेट का प्रयोग करने की अपील की। कार चालकों से वाहन चलाते समय सीट बेल्ट का इस्तेमाल करने की बात कहते हुए सावधानीपूर्वक गाड़ी चलाने की बात कही। वहीं थाना अध्यक्ष संजय सत्यार्थी ने कहा कि बढ़ते सड़क दुर्घटना पर लगाम लगाने के लिए ट्रैफिक रूल का सभी लोगों को पालन करना जरूरी है। सनोखर थाना क्षेत्र के महागामा एकचारी मुख्य मार्ग पर मंगलवार की सुबह हाईवा और मोटरसाइकिल के बीच जोरदार टक्कर हो गई। घटना में बाइक सवार बुरी तरह घायल हो गया। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि बाइक सवार सनोखर से महागामा की ओर जा रहा था। इसी दौरान अनियंत्रित हाईवा ने मोटरसाइकिल को सामने से टक्कर मार दिया। घटना में बाइक पर सवार तेलौंदा के जलहा गांव निवासी साठ वर्षीय मोहम्मद अमीम एवं पचपन वर्षीय पत्नी जुवेदा खातून गंभीर रूप से घायल हो गई। वहीं मामले की सूचना मिलते ही सनोखर थाना पुलिस ने दोनों घायलों का प्राथमिक उपचार कराकर अनुमंडल अस्पताल kahalgaon भेज दिया। और अंत में चलते चलते एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पीजी बॉटनी विभाग में तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार का हुआ आयोजन। विदेशी मेहमानों ने जलवायु परिवर्तन और कृषि के विकास पर की चर्चा। मिशन इंद्रधनुष कार्यक्रम के तहत पांच दिवसीय स्वास्थ्य शिविर का होगा आयोजन। बुधवार को केंद्रीय मंत्री करेंगे उद्घाटन। टीएमबीयू कॉपी बिक्री मामले की जांच के लिए तीन सदस्यीय कमेटी गठित। अपने ही बयान में खुद फंसे कुलपति। तीन दिवसीय विक्रमशिला महोत्सव को लेकर तैयारी हुई तेज, अधिकारियों ने किया स्थल निरीक्षण। और वेतन वृद्धि सहित कई मांगों को लेकर शिक्षकों का अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।